अस्सलाम वालेकुम। जैसा कि आप सब जानते हैं, सीज़न विंटर का सीज़न शुरू होने वाला है और विंटर से पहले हमें अपने पौधों को आने वाले सीज़न के लिए तैयार करना है। विंटर में हमें अपने पौधों को किसी किस्म की कोई खाद नहीं देनी होती, इसलिए हमें विंटर से पहले अपने पौधों को प्रिपेयर करना है, खाद देनी है उनको। और उन्हें विंटर में हमारे पौधे डोरमेंसी में चले जाते हैं और इस दौरान उनकी ग्रोथ रुक जाती है, तो विंटर में हमें उनको किसी किस्म की कोई खाद नहीं देनी। विंटर से पहले हमें बीज भी लगाने हैं, कटिंग्स भी करनी है और पौधों को खाद भी देनी है। विंटर सीज़न में ठंडक और नमी की वजह से पौधों की मिट्टी में फंगस लग सकती है और पौधों की जड़ें ख़राब हो सकती हैं, तो हमें उसको खाद देनी है ताकि विंटर जब आए तो हमारे पौधों की मिट्टी महफूज रहे और उसकी जड़ें महफूज रहें। पौधों में पानी कम दें, गोडी करें और गमलों की सफाई का ख्याल रखें। आज हम अपने पौधों को एक स्पेशल खाद देंगे जो कि हमारे पौधों की मिट्टी को एसिडिक बनाएगी और पौधों की जड़ों को महफूज रखेगी। इतना बड़ा फिटकरी का पीस लें, बाज़ार में आपको आसानी से मिल जाएगा, कहीं से भी दस रुपए का, पाँच का ये आप लें और एक टब भर के पानी में रात भर के लिए इसको मैंने भिगो कर छोड़ दिया था। शावर की मदद से आप अपने पौधों के पत्तों पर इसको शावर करें और पत्तों के नीचे से भी शावर कर दें। आपने अक्सर देखा होगा कि जब कभी हमारा पौधा मर जाता है तो उसकी जड़ों को दीमक या फंगस खा चुकी होती है। इसकी वजह यह होती है कि हमारी मिट्टी एसिडिक नहीं होती और फंगस एक्टिव हो जाती है। तो फिटकरी हमारी मिट्टी को एसिडिक करती है। ये एक natural antifungal है। मैं अपने पौधों को केमिकल वाली खाद नहीं देती, पेस्टिसाइड भी नहीं देती, इसलिए मैं अपने पौधों में हल्दी या फिटकरी का इस्तेमाल करती हूँ और अपने पौधों को सेहतमंद रखती हूँ। आप भी अपने पौधों को ये खाद ज़रूर दें। Happy gardening.